इतने सारे ट्विस्ट तो मुंबई में स्थित बॉलीवुड की फिल्म में भी नहीं होते जितने महाराष्ट्र की राजनीति में आ गए। आज महाराष्ट्र के मौजूदा मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने 80 घंटे तक दोबारा मुख्यमंत्री रहने के बाद आखिरकार इस्तीफा दे ही दिया और उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ किया है कि जनादेश उन्हें मिला था, लेकिन Shiv sena, NCP और कांग्रेस की तिकड़ी ने उन्हें इस्तीफा देने पर आखिर मजबूर कर ही दिया। वो अब मजबूत विपक्ष की भूमिका निभाएंगे और उनका यह भी कहना है कि ये तीनों दल एक ऐसी गाड़ी में टायर के रूप में जुटे हैं जो अलग-अलग दिशा में बढ़ रहे हैं। महाराष्ट्र जैसा बड़ा स्टेट जिसे स्थिर सरकार की जरूरत थी, क्या Shiv sena, NCP और कांग्रेस मिलकर वह दे पाएगी? फडणवीस ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में भले ही भावुक भाषण दिया, लेकिन विपक्षी खासे खुश हैं। हमलावर रहने में नंबर वन रहे संजय राउत, जो कि Shiv sena के प्रवक्ता हैं। उन्होंने ये कहा, अजीत दादा अब हमारे साथ हैं। जी हां, फडणवीस से पहले Ajit Pawar ने, जो कि उप मुख्यमंत्री पद की शपथ लिए थे 80 घंटे पहले, उन्होंने इस्तीफा दिया और उनके इस्तीफे ने Devendra fadnavis को भी इस्तीफा देने पर मजबूर किया। इससे पहले सुबह सुप्रीम कोर्ट के आए फैसले में यह साफ हो गया कि फ्लोर टेस्ट कल शाम को 5 बजे यानी कि 27 नवंबर को 5 बजे से पहले करवाना होगा। फ्लोर टेस्ट से पहले 288 विधायकों को शपथ ग्रहण करवानी जरूरी, उसके लिए प्रोटेम स्पीकर कौन होगा? अगर नियमों के अनुसार चलें जिसमें सबसे वरिष्ठ विधायक को प्रोटेम स्पीकर बनाया जाए तो वो होते हैं बाला साहब थोराट। बाला साहब थोराट कांग्रेस के विधायक दल के नेता हैं, लिहाजा वो Ajit Pawar को व्हिप जारी करने के अधिकार से रोक सकते हैं। दूसरे नंबर पे Ajit Pawar खुद हैं जो कि लगातार 7वीं बार विधायक है। वो अगर प्रोटेम स्पीकर होते हैं तो फिर वो व्हिप भी जारी नहीं करते। और उसके बाद 3 ऐसे विधायक हैं जो कि छह-छह बार से कंटिन्यू विधायक हैं, वो प्रोटेम स्पीकर होते हैं तो BJP के लिए कुछ आस जगी थी, क्या माहौल बनता। इससे पहले ही Devendra fadnavis ने इस्तीफा देकर यह कह दिया है कि विपक्ष की भूमिका BJP निभाएगी और पुरजोर निभाएगी। इन सब घटनाक्रमों में मुख्यमंत्री कौन बनेगा, उप मुख्यमंत्री कौन होगा, किसके कितने मंत्री होंगे, किसके विधायक को कौन सा पद मिलेगा, यह बातें अलग हैं। लेकिन जो राजनीति के धुर चाणक्य के रूप में उभर कर निकले हैं वो है बुजुर्ग शरद पवार। उन्होंने साबित कर दिया कि BJP के चाणक्य कहे जाने वाले अमित शाह का मुकाबला शरद पवार से था। हालांकि फ्लोर टेस्ट बहुमत साबित करने का मामला दूसरे पक्ष की ओर भी जाएगा। जिस तरह से महाराष्ट्र की राजनीति के ऊंट ने कई करवट ली है, लोग अभी भी सोच रहे हैं क्या यह राजनीति एक और करवट ले लेगी। अमित शाह फ्लोर टेस्ट से पहले कुछ कमाल दिखाएंगे। इस इंतजार में आप भी सब्सक्राइब कीजिए, देखते रहिए Zoom News.